शाम की छोटी छोटी भूख वो एक वक्त होता है जब पेट इतना भरा नहीं होता है, परंतु कुछ हल्का फुल्का खाने की गुंजाइश होती है। ऐसे टाइम पे लोग ऐसी चीज़ ढूंढते हैं जो जल्दी से बन जाए और ज़्यादा हैवी भी ना हो। Hey guys, it's me again. मेरा नाम कविता है और मैं मुंबई में रहती हूँ। तो मैंने नाश्ते का डब्बा खोल के देखा तो थोड़ी थोड़ी सी चीज़ बची हुई थी, जैसे कि मखाने है, कुरमुरा है, भुजिया है। मेरे पास नमकीन भी थोड़ा बहुत पड़ा हुआ था, रोस्टेड चना, रोस्टेड पीनट और मसाले वाले सिंग चना भी पड़े हुए थे। तो मैंने सोचा कि चलो कुछ बना जाए, एक ऐसी चीज़ जिसे बच्चों को भी पसंद आए और बड़े को भी पसंद आए। चलो आज बनाते हैं मिक्स चखना, जो बच्चों से लेके बड़े तक भी उसको शाम को छोटी छोटी भूख लगने पर इंजॉय कर सकते हैं। मिक्स चखना एक ऐसा स्नैक होता है जो बच्चों के लिए लाइट और हेल्दी ऑप्शन बना जा सकता है। इस रेसिपी बनाने में आपको ना ज़्यादा मसाले की ज़रूरत पड़ेगी और ना ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल होगा। और इसके अंदर ना चीज़ें अगर बच्चे की पसंद की डालो ना तो बच्चा खुशी खुशी खाएगा। तो मेरे घर पे ना जो कुछ भी पड़ा हुआ था थोड़ा थोड़ा वो सब मैंने निकाला है। थोड़ी एक दो चीज़ मैं मार्केट से लेके आई। तो पंद्रह दिन पहले ना मैंने घर पे एक किलो का पोहा चिवड़ा बनाया था, इसको कॉर्नफ्लेक्स चिवड़ा भी बोलते हैं। तो इसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे शेयर किया हुआ है। अगर आपको भी इस तरह से चिवड़ा बनाना है तो इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हो। तो ये थोड़ा बहुत तो बच गया है, तो मैंने सोचा कि आज नया चिवड़ा बनाऊंगी, उसके अंदर ये जो बचा हुआ चिवड़ा है वो मिक्स कर दूंगी। तो जब भी मैंने पोहा का चिवड़ा बनाया है, अगर आपने मेरा वो वाला वीडियो देखा है तो आप सबको पता है कि मैं किस तरह से चिवड़ा बनाती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं एक ताड़पत्री, ये मेरे घर पे हमेशा रहती है, ये वो ताड़पत्री है जिसके अंदर गेहूँ भर के आता है। जब भी गेहूँ ख़त्म होता है उसको मैं वॉश करके अपने घर पे ही रखती हूँ, क्योंकि जब भी दिवाली का नमकीन हो या फिर कुछ चिवड़ा बनाने हो तो मेरे लिए बहुत आसानी होती है और ना ही ज़्यादा बर्तन ख़राब होते हैं। तो सबसे पहले मैंने ताड़पत्री बिछा दी है, उसके बाद मैंने तीन से चार टेबलस्पून ऑयल का इस्तेमाल किया है। आधी चम्मच हमें हींग डाल देना है, उसके बाद ढेर सारा कड़ी पत्ता डाल देना है। वैसे कड़ी पत्ता हम चिवड़ा में क्यों डालते हैं? क्या कभी आपने बाज़ार से कोई नमकीन लाया है? अगर लाया है तो आप वो नमकीन में भी देखना कि बाहर वाले नमकीन में भी कड़ी पत्ता फ्राई किया हुआ रहता ही रहता है। कड़ी पत्ता से क्या होता है कि वो जो नमकीन है उसका टेस्ट और स्मेल बहुत ही बढ़िया आता है। इसलिए मैं जब भी घर पे कोई चिवड़ा बनाती हूँ तो सबसे पहले मैं फ्राई किया हुआ कड़ी पत्ता डालती हूँ। उसके बाद मैंने बचा हुआ कुरमुरा, स्वाद अनुसार नमक और आधी चम्मच जितना मैंने हल्दी डाला है।
सभी को हमें मिक्स करना है। तो थोड़ी देर में ही ना मुरमुरा क्रंची हो जाएगी, बस दो से तीन मिनट लगेगा। इसको ज़्यादा क्रंचीनेस आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही फटाक से ये सौटे हो जाते हैं। आप देख सकते हो मुरमुरा बहुत ही क्रिस्पी और क्रंचीनेस आ गई है। आप देख सकते हो बच्चे को ना मुरमुरा बहुत ही पसंद आते हैं। तो मैंने ताड़पत्री बिछा दिया है, आप सबको पता है, उसके अंदर ही हम सब कुछ मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले मुरमुरा रोस्ट करके उसके अंदर डाल दो। तो मेरे घर पे ना थोड़े से मखाने पड़े थे, तो मखाना मेरे बच्चे को बहुत पसंद है, इसलिए मैं बच्चे के लिए थोड़ा सा घी में ही रोस्ट करती हूँ। तो घी मैंने दो चम्मच लिया है, आधी चम्मच मैंने हींग, एक चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल दो। वैसे मेरा बच्चा ना मखाने कभी कभी स्कूल में भी लेके जाता है, इसलिए उसको मैं स्कूल में भी मखाने घी में रोस्ट करके देती हूँ। देखते ही देखते मखाने भी रोस्ट हो गए हैं। जब तक इसमें भी मुरमुरा जैसे क्रिस्पीनेस ना आ जाए तब तक हमें उसको रोस्ट करना है। तो मखाने को रोस्ट करने के बाद उसको भी हमें ताड़पतली पर निकाल देना है। तो जब तक हम चिवड़ा बनाते हैं तब तक ना सारी चीज़ें ठंडी हो ही जाएगी। चलो अभी घर के लिए और बच्चों के लिए चखाना बनाते हैं। तो इसके अंदर हम डालेंगे रोस्टेड पीनट, रोस्टेड चना, इसके अंदर मसाले वाले भी चना है और कॉर्न भी है मसाले वाला। तो ये मैं रेडीमेड लाई थी, वैसे अक्सर मैं बच्चे के लिए लाती हूँ, तो मैंने सोचा कि इसका भी नमकीन में इस्तेमाल किया जाए। वैसे आप इसके अंदर ना मन चाहे नमकीन का इस्तेमाल कर सकते हो, रोस्ट किया और ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो। तो ये चिवड़ा मैंने कोई मेजरमेंट से नहीं बनाया है, क्योंकि ये चिवड़ा ना आप अपने हिसाब से बना सकते हो। इसके अंदर मैंने मूंग की दाल डाली है, उसके बाद भुजिया थोड़ा सा पड़ा हुआ था, या फिर आप नॉर्मल वाले सेव या फिर तीखी वाली सेव का भी इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे ये भुजिया सेव है तो ये थोड़ा बहुत तो तीखा ही आता है। उसके बाद मैंने मसाला वाले सींग डाले हैं जो फ्राई किया हुआ होता है। तो ऐसे करके आप अपने हिसाब से थोड़े से वेफर्स भी डाल सकते हो। इसके अंदर मैंने चनाचूर गरम डाला है। वैसे घर पे ना सब्जी ज़रा भी तीखी होना तो सबका मुंह बन जाता है, परंतु अगर बाहर वाला कुछ तीखा हो या फिर नमकीन होना तो पता नहीं क्यों पेट भर के खाते हैं। चलो इसके अंदर मेरे अपने बेटे की फेवरेट कुरमुरे भी डाल दिए हैं। अभी सबको कर दो मिक्स मिक्स। और शाम की छोटी छोटी भूख लगने वाला चखना रेडी है। आप भी अपने घर पे ज़रूर बनाइए। ये चखना बच्चे से लेके बड़ों तक सभी को इसको एंजॉय कर सकते हैं। शाम को थोड़ी थोड़ी सी भूख लगती है, परंतु चाय के साथ क्या खाए? अगर आपके घर पे भी यही क्वेश्चन आता है तो ये वाला नमकीन ज़रूर बनाएं। और अक्सर मम्मी को भी यही बात सताती है कि बच्चे को क्या दूँ खाने में या फिर टिफ़िन बॉक्स में क्या दिया जाए। इसको आप बहुत ही लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हो, परंतु जब भी आप स्टोर करो ना तो ध्यान रखिएगा कि वो जो डब्बा है वो एयर टाइट कंटेनर हो।
मुश्किल से मेरे घर पे तो ये दस दिन ही टिकेगा, मुझे पता है। आप इसको दिवाली के मौके पर भी बना सकते हो। वैसे अभी दिवाली भी आ रही है तो एक बार मेरे कहने पर ये नई वाली नमकीन या फिर नई वाले चखना ज़रूर ट्राई करना। चलो मैंने तो अपना शाम का नाश्ता बना लिया है, आप क्या बना रहे हो? चलो बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।